नमस्कार दोस्तों आप है अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भई वीडियो की शुरुआ सुन्दर सुन्दर फूल के साथ और बिल्कुल दोस्तों जो आज का वीडियो है वो बहुत बढ़िया है और इस वक्त दोस्तों जो मोसम चल रहा है न वो कटिंग लगाने का चल रहा है और नर्सरी से नए ने विंटर के प्लांट लाने का भी चल रहा है तो मैं लाओंगी दिवाली के बाद आप देख ले न अगर आपके या मोसम में थोड़ी थंड़क है तो आप लिया न तो दोस्तों आज का जो वीडियो है वो उन प्लांट के उपर है जिनको की आप सर्दियों में त्यार कर सकते हो और अब जो गर्मी आएगी न मार्श अप्रेल में गर्मियों का मतलम जैसे मोसम स्टार्ट होगा तब तक आपके प्लांट त्यार हो जाएंगी तो यह सारे दोस्तों एवर गर्मी प्लांट है जिनको की आप इस मोसम में त्यार कर सकते हो और हर हर प्लांट पे मैंने वीडियो बना रखा है उसको लगाने का तरीका भी सिखा रखा है और जो प्रॉपर कटिंग त्यार हुई हुई है इन प्लांट्स की वो भी मैंने दिखा रखी है तो प्लांट्स देख लो आज आप कि कौन-कौन से प्लांट आपके घर में है या आसपास लगे हुए हैं तो बिल्कुल अपने घर म बार चेंज करना पड़ेगा लेकिन दोस्तों ये जो evergreen plant है ना इनको आप जरूर लगाना तो वो था चांदनी का plant आपको पता ही होगा है ना और ये है दोस्तों yellow bells का plant इन सब की cutting जितनी पोदे में बताऊंगी ना इतनी असान है इनकी cutting लगानी किसी छोटे बच्चे को भी क पोड़िया है या आसपास लगे होए ना तो इस टेम फूल आ रहे होंगे थोड़ी सी आपको पैचानने में असानी हो जाएगी कि ये ये plants मुझे त्यार करने है इस वक्त जो मोसम होता है ना वो सभी पोद्धों का मिला जुला होता है जैसे कि मार्च का मोसम होता है ना ऐ इसको केटी कॉमा स्टेंस बोलते हैं तो जो मैं बताऊंगी ना उसके अलावा भी और भी जितनी evergreen plant है ना आप उनकी भी cutting लगा सकते हो क्योंकि देखो एक वीडियो में इतने सारे पोद्धे तो आ नहीं सकते लेकिन ये है कि आप motivated हो जाओगे cutting लगाने के लिए तो सारी में जितनी दिखाना ठीक रहेगा ना उतने दिखा दूँगी सुकुलेंट्स की variety भी हो चाहे इसमें कम पानी वाले हो ज्यादा पानी वाले हो तो इस तरिके से दोस्तों आप बोगन विला की भी कितनी variety stem त्यार कर सकते हो और ये दोस्तों जो मोसम है ना ये cutting को सूखने भ बड़ी बात है, आपके cutting त्यार होगी ही होगी, बस आपने इतना ध्यान रखना है कि जो हमारे evergreen plant हैं, फूलो वाले succulents वगरा को छोड़के, मुएश्चर का जरा ध्यान रखना आपने, कि cutting जब आप लगा रहे हो, उसमें मुएश्चर बना रहे, ताकि जड़े बनने में और फैलने में थोड़ी दिक्कत होती है, अगर river sand और soil का mixture मिला के आप cutting लगाते हो तो बहुत जल्दी से त्यार हो जाती है cutting, करके देखना आप, थोड़े दिन में की cutting त्यार हो जाएंगी, फिर मुझे comment करके जरूर बताना कि मैं आप बिल्कुल ठीक करे थे, और मैं इसी portion को भी मैं काट दूँगी, इसको मैंने जानके नहीं काटा, इस पे नहीं बर्ड्स बन रही थी, मैंनका चल फूल खिल ले, फिर सारा time तो पड़ा ही है अभी, cutting लगाने का, और यहां से जहां से मैंने काटी थी, यहां से आप देख रहे हो, दो ब्रांचिस भी निकलाई ह हैं, बस यहां से मैं काट के और इसको फिर लगा दूँगी, जब फूल आने इसके बंद हो जाएंगे, तो यह portion भी मुझे अटपटा सा लग रहा है, तो इस time दोस्तों, कि मैं जानके बता रही हूँ कि इस time आप अपने plants को shape भी दे सकते हो, जो कि बरसात के बाद मतलब इ चार की हुई है, मैंने बोगन विला, और बोगन विला तो दोस्तों, evergreen plant है, चाहिए आप इसको गमलों में लगाओ, क्यारी में लगाओ, और कहीं भी आप इसको लगाओ, इतने सुन्दर लगते हैं यह, और इस सबसे बड़ी बात दोस्तों, बालकिनी में अगर आप इनक काट-छाट कैसे देती रहती हूँ, कुछ को बेल बना देती हूँ, जो मुझे लगता है कि बेल वाले पोद्धों के साथ रखे हैं plant, और कुछ को मैं चाती हूँ कि घने से हो जाएं और बहुत सारी ब्रांचिस निकलें, छोटे से plant परी, और फिर full खिलें, तो वो आपके ही छोटा सा शेप देना है प्लांट को और इस वक्त दोस्तों आप कैलन कोई वगएरा होगे बेबी संड रोज होगे आपके और और कुंसे भई और मतलब बहुत सारे प्लांट हैं जिनकी आप इस वक्त कटिंग त्यार कर सकते हो बड़े अराम से तो इस वक्त दोस्तों कैलन कोई की भी cutting लगा सकते हो या इदर उदर लगे हुए हो तो आपके पास कोई और रंग है किसी और रंग की भी आपने cutting त्यार करनी है तो इस मोसम में आप कर सकते हो आरे ऐसा मत सोच ना आप सरदी में फूल आएंगे लेकिन आपके plant हमेशा बने रहेंगे और दोस्तों इसके plant देखने में भी बहुत कुपसूरत लेक्ते हैं इस वक्त आप अपने many plants की भी कटाई चटाई कर सकते हो लेकिन आपने उसकी डंडिया नहीं फैक नहीं है आपने उससे और नएने plant त्यार कर लेने हैं इस टैमना ओवर ग्रो करता है मनी plant तो मैं भी जो इसकी कटाई चटाई करती रहती हूं क्योंकि देखो जोटे जो गंबलों में plant लगे हूए उनको मुझे फैलाने वाली शेप देनी है ताकि गंबला भरा भरा लगे और जो मैंने वर्टिकली तियार कर रखे हैं मूस्टिक लगा के उनकी शेप हमें अलग देनी होती है तो वो आप देखना आपने किस तरीके की शेप देनी है लंबाई में ले जाना है उसको तो मूस्टिक लगानी है और इस तरीके से छोटे गंबलों में लगानी है तो आपने फैला के लगाना है और जो एक्ट्रा ब्रांचिस आपकी लंबी लंबी निकले उनको आप काटक और रोट प्लांट बना सकते हो और इसी तरीके से दोस्तों सिंगोनियम है रोईयों के प्लांट से आपके और कौन से होगे ऐलिफेंटियर प्लांट से आपके तो इस तरीके से भी आप नेने प्लांट त्यार कर सकते हो रूट के साथ लगा के और इस वक्त दोस्तों कोलियस क आप नएने प्लांट त्यार कर सकते हो, इसको ऐसा ही मोसम पसंद उपता है, ज्यादा गर्मी में आप देखते हो नो, कोलियस खराब हो जाते हैं, लेकिन ये जो मोसम है ना दोस्तों, ये बिल्कुल परफेक्ट है इसके लिए, इसको ऐसा ही मोसम पसंद है, मिला जुला सा, ना गरम ना ठंडा, तो इस वक्त आप नए-ने प्लांट्स त्यार कर सकते हो, फिर जब तक गर्मी आएंगी, हम बचाने की कोशिश करेंगे इसके प्लांट को, और इस वक्त आप कोलियस की कटाई छटाई भी करते हो, तो आपने उसकी ब्रांचीज नहीं फैक नहीं हैं, उस पर यह आप रेगुलर हटाते रहा करो, इससे क्या होता है कि आपके कोलियस की कटिंग रुख जाती है, बिल्कुल जैसे तूलसाजी वाला काम है, वैसा ही काम है कोलियस के साथ, इस पर छोटे-छोटे फूल बनते हैं, ना तो यह देखने में इतने कोई खास लगते हैं, और प्लांट को मैच्योर स्टेज में ले जाते हैं, इसके बाद देखो, फूल आने के बाद तो कहां से स्टेम डिकलेगी, लेकिन अगर आप यह हटाते रहते हो, तो फिर वहां से नहीनी ब्रांचे निकलती रहती हैं, और आपका प्लांट और घना होता है, और इस स्टेम बहुत अच्छी लगती है, और यह ड्वार्फ वाली भी, और दोनों इतने अराम से उख जाती हैं यह, कि आप पिछे देखो, मैंने वो सिंपल वाली वाली वराइटी की कटाई-चटाई की बहुत बड़े-बड़े प्लांट हो गए थे, उनकी जो मैंने कटिंग लगाई की रफसा हो गया है, तो आप उसकी कटिंग बिल्कुल मत फैकना, आप इसकी कटिंग बड़े अराम से लगा सकते हो, ठोड़े दिन में ही उसमें ग्रोथ आप दिखाई, ग्रोथ आपको दिखाई देगी, और नेक्स्ट अभी जैसा कि मैं बता रही थी, बेबी सन रोज हो आप यह मैं सोचा करो कि मैंने कटिंग लगा दी, मैं इसमें बरबर के पानी दूँ, कुछ प्लांट ऐसे हैं दोस्तों, जैसे कि एडीनी है, मैं देखू, मैंने रीवर सैंड में हलका सा स्प्रे कर दिया था, भी सुखा सा भी ना लगे, और ज़्यादा पानी नहीं दिना औलियंडर जिसको बोलते हैं, यह भी मेरा बहुत फेवरेट प्लांट है, और फेवरेट इसलिए है क्योंकि इतना बरा बरा सा लगता है, देखो आप इसके सामने यह हाइबरिड बाला कनेर भी रखा है, और यह देसी कनेर है अपना, तो देसी कनेर पे भी स्टेंपूल आ बहुत सारे, और यह जो इस पे सीड पोड बनते हैं, इनसे भी आप उगा सकते हो, लेकिन जब कटिंग से उगाने इतना असान है, तो क्यों हम इतनी वेट करें, सीड मैचोर होंगे, तब हम उगाएंगे, और वो सीड भी क्यापता कई वर छोट छोटे जीव जन तु घू इस तरह का, बिलकुल उगा सकते हो, और अपनी पसंद के फूल की चोईस से भी आप प्लांट उगा सकते हो, मिक्स मैच करके, तो कनेर का भी दोस्तो, बहुत सुंदर प्लांट है, रफेंट अफ प्लांट है, तो मैं यही सोचती हूँ कि आप कम से कमना गर्मी आने से पहल और प्लांट त्यार कर लो, साइड में रखके, क्योंकि इस टेम जो आपने पर्सलेन और पर्चुल का बगरा है, वो थोड़े दिन बाद आप निकालोगे, अभी तो फूल आ रहे हैं, तो नही नही गमली आपके पास पढ़े होंगे, उनमें अपनी कटिंग्स त्यार कर और फिर मार्च अपरेल में तो ने ने पुद्धे त्यार होई जाएंगे आपके इतने प्यारे प्यारे प्यारे, और ये एसपेरेगस भी दोस्तों, आप छोट छोटे गमलों में इनके जो बलब आते हैं, वो मैंने आपको वीडियो बहुत बार दिखा रखा है, इनके न दिखें, और जिनकी ब्यूटी अलगो तो वही वहले प्लांटे हैं, इसपेरेगस के, और नेक्स प्लांट है भी आपका, इसका इकजोरा का प्लांट, और जिसको की हिंदी में रुकमनी भी बोल देते हैं, इसकी भी दोस्तों कटिंग बहुत अराम से त्यार हो जाते हैं, इस टेम क्या होता है न, बरसात के बाद यह ओवर ग्रो करता है, तो इसकी अभी तो मैंने कटिंग कर रखी है, नएनी कटिंग से लगा भी रखी है, तो इसको भी आप बड़े अराम से उगा सकते हो, और बहुत असानी से इसकी कटिंग त्यार हो जाती है, तो कटाई चट जब आप प्लांट की करते हो, तो आप यह देख लिया करो कि कौन सी स्टेम मेरे उगाने लायक है, उन से फिर आप नएने प्लांट बनाने की कोशिश किया करो, और दोस्तों जो पत्ते निकलते हैं आपके गार्ण में से या कटाई चटाई के बाद, उनको भी आपने फैक की गार्णा käएं, जिसको की सुंदर उपा बोलते हैं, जैसा इसका नाम है न वैसा ही इसका रूप है दोस्तों, अगर फ्लांट आपके गार्ण में तो आपके गार्ण की प्यूटी है क्योंकि दोस्तों इसकी पतियां इसका जो रूप है एकदम बहुत सुंदर है, और दोस्तों, आप नएने प्लांट भी त्यार कर सकते हो, क्योंकि अलग अलग जगह पे, अलग अलग तरीके से अगर आप प्लांट को mix and match करके रखते हो, तो बहुत सुंदर लगते हैं प्लांट, और ज़रूरी निये कि आप बार बार भाग भाग के नरसरी जाओ और नएने प प्लांट की बहुत टाइम पहले, तब मैं भी खुद हरान रहेगी थी, जब नएने प्लांट त्यार हुए, बड़ा अच्छा लगा था देखके, और हिबिसकस तो दोस्तों, किसको पसंद नहीं हैं, हिबिसकस की तो आपको जुरूर ट्राई करनी चाहिए, कुछ तो ऐसे पोधे हैं, कि आपकी कटिंग खराब होगी ही नहीं, तो बस आपने जो फूलो वाले पोधे हैं, मैच्छोर प्लांट्स जो होते हैं, एवर ग्रीन, उनका बस आपने मुएश्चर का ही ध्यान रखना है, कि गंडे में मुएश्चर बना रहे, और जो सुकलेंट्स वगर है उनका भी पानी का ध्यान रखना, ज्यादा पानी ना दोआ, पैडीनियम होगे, कैक्टस होगे, सुकलेंट्स होगे, तो इसको भी दोस्तों बड़े अराम से आप त्यार कर सकते हैं, और बहुत सारी वीडियो मैंने डाल रखी है चैनल पे, आप जाके महां देख भी सकते ह कि अलग से इसको कैसे उगाना है, एक पोधे की भी कटिंग आप देख लोगे ना, उगाने का तरीका, आपको सारी ही आ जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं होता कि आप अलग-लग से हर प्लांट की सीखो, एक पोधे की भी आपको अगर उगानी आगी, कटिंग, सुकुलेंट्स क की अलग से आगी, कैक्टस की आगी, एवर ग्रीन प्लांट्स की आगी, तो वही तरीका होता है सब का, और बस मुझे लगता है वीडियो को अबेंट कर देना चाहिए इन सुंदर-सुंदर फूलों के साथ, और अगर आपने यहां तक वीडियो देख लिया है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अच्छा लगा तो लाइक करना, और बिल्कुल दोस्तों अपने जैसे दोस्तों को शियर भी किया करो, ताकि उनकी भी नौलिज बढ़े या उनका भी रुजहान बढ़े, कि हम भी गार्डनिंग करें, अपने घर में और सारे प्लांट आद आद सारे पिे जानएगा पूल सब्सक्राइब करें, और सारे की रुज़ कोया वजह सारे का इंडेन ।ौलिजा भी नौल दोस्तों है कि रीमस्तीया नौलिज़ में अथिए था रीमस्तीक,